Hello students, welcome to G1 Classes. आज के इस वीडियो में लूसेंट सामान्य ज्ञान का लेक्चर नंबर 27 हम देखने वाले हैं और जिसमें हम बात करेंगे जौनपुर राज्य और कश्मीर राज्य के इतिहास के बारे में, और इन दोनों को हम यहाँ पर complete करेंगे। आप देख रहे हैं जौनपुर और कश्मीर का इतिहास complete करेंगे। तो यहाँ पर अगर आपको पढ़ना है तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और तब बताइएगा। आप एक वीडियो एंड तक देखिए दोस्तों, और तब आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर लूसेंट कितना एडवांस वर्जन में दिया जाता है। आप खुद से समझ जाएंगे। एक वीडियो आप देखिएगा और वीडियो में अपना कमेंट जरूर डालिएगा कि एक कमेंट आप करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। तो हम आगे बढ़ते हैं, वीडियो में बने रहिएगा। लास्ट वीडियो में बहमनी वंश को हमने complete किया था। उसके बाद बात आती है यूनिट नंबर 30 स्वतंत्र प्रांतीय राज्य की। और स्वतंत्र प्रांतीय राज्य में जैसे जौनपुर है, कश्मीर है, बंगाल है, इन सभी के बारे में हम एक एक करके बात करेंगे। आज हम जौनपुर और कश्मीर को इस वीडियो में complete करने वाले हैं। जितने भी क्वेश्चन बनते हैं कि कोई भी एग्जाम हो, आप यूपीएससी तक का एग्जाम दे रहे हो, इससे बाहर आपको क्वेश्चन नहीं मिलेगा, आप खुद से देख लीजिए। देखिए जौनपुर राज्य, जौनपुर राज्य का इतिहास हम यहाँ पर देखें तो संस्थापक की सबसे पहले बात करते हैं। संस्थापक कौन थे? तो जौनपुर राज्य के संस्थापक फिरोज शाह तुगलक थे। और याद रखें कि फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर राज्य की स्थापना कैसे की। तो एक भाई थे इनके, फिरोज शाह तुगलक के, जिनका नाम था जॉन खां, और इन्हीं की याद में, इन्हीं की याद में यानी कि फिरोज शाह तुगलक ने अपने भाई की याद में, स्मृति का मतलब होता है उनके याद में, जौनपुर नगर की स्थापना की थी। यहाँ तक तो जौनपुर के जो संस्थापक हैं उनके बारे में पता चला। अब उसके बाद जौनपुर में एक वंश की स्थापना हुई, एक स्वतंत्र वंश की स्थापना हुई जिसका नाम था सरकी राजवंश। क्या नाम था? शर्की राजवंश। और सरकी राजवंश की जो स्थापना करने वाले थे वो कौन थे? मलिक सरवर। मलिक सरवर ने सरकी वंश की स्थापना जौनपुर राज्य में कर दी। और मलिक सरवर की एक उपाधि थी जिनका नाम था मलिक उस सर्क। मलिक उस सर्क नाम था और जिसका अर्थ होता है पूर्व का स्वामी। और यहाँ पर मलिक सरवर का एक अन्य नाम जो आपको याद रखना है वो क्या था? ख्वाजा जहान। क्या नाम था? ख्वाजा जहान। इसका मतलब ये है कि जौनपुर में एक स्वतंत्र राज्य की जो स्थापना की गई थी वो शर्की राजवंश की की गई थी। और किसने की थी? मलिक सरवर ने, जिसका दूसरा नाम ख्वाजा जहान था। और ख्वाजा जहान की एक उपाधि मलिक उस सर्क, जिसका अर्थ होता है पूर्व का स्वामी। और ये उपाधि किसने दी थी? तो ये उपाधि दी थी सुल्तान महमूद ने। और कब दी? तेरह सौ चौरानवे में। तो आपको क्या याद रखना है कि मलिक उस सर्क किसकी उपाधि है? तो यह है मलिक सरवर की या फिर ख्वाजा जहान की। किसने दी थी? सुल्तान महमूद ने। और सुल्तान महमूद किसका पुत्र था? सुल्तान महमूद फिरोज शाह तुगलक का पुत्र था। तो फिरोज शाह तुगलक हम फिर से देखें तो संस्थापक था जौनपुर का। ठीक है, जौनपुर का संस्थापक फिरोज शाह तुगलक अपने भाई की याद में जौनपुर नगर की स्थापना कर दी। जौनपुर में एक स्वतंत्र वंश की स्थापना शर्की वंश की हुई, जिसने जिसने स्थापना की थी उसका नाम था मलिक सरवर। मलिक सरवर का अन्य नाम ख्वाजा जहान था, उसकी उपाधि मलिक उस शर्क थी और उस उपाधि को प्रदान करने वाला सुल्तान महमूद जो कि फिरोज शाह तुगलक का पुत्र था। ओके, अब देखिए आगे, मलिक सरवर के बाद जो गद्दी पर बैठता है उसका नाम है मुबारक शाह। क्या नाम है? मुबारक शाह। और मुबारक शाह का जो है टाइम पीरियड पेपर में आता है, जो कि है 1399 से 1402 ईस्वी। 1399 में 1402 ईस्वी में मुबारक शाह मलिक सरवर के बाद गद्दी पर बैठा और मुबारक शाह के बाद गद्दी पर बैठता है शमसुद्दीन इब्राहिम शाह। कौन बैठता है? शमसुद्दीन इब्राहिम शाह। क्योंकि मलिक सरवर के बाद जो गद्दी पर बैठा मुबारक शाह, उसकी केवल एक ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल सकती है, वो कौन सी? कि उसका टाइम पीरियड क्या था, 1399 से 1402 तक। उसके बाद जो है शमसुद्दीन इब्राहिम शाह, शमसुद्दीन इब्राहिम शाह जो गद्दी पर बैठा वो 1402 ईस्वी से 1436 ईस्वी तक उसका शासनकाल शर्की वंश में जौनपुर पर चला। अब देखिए शमसुद्दीन इब्राहिम के बारे में अगर हम बात करें तो शमसुद्दीन इब्राहिम शाह शर्की, ये इसका पूरा नाम था, क्योंकि ये शर्की वंश का था इसलिए शर्की लगाता था। तो शमसुद्दीन इब्राहिम शाह शर्की शर्की वंश का सबसे शक्तिशाली शासक हुआ। ठीक है, यहाँ पर आप ये याद रखेंगे। तो क्वेश्चन क्या बनता है कि जौनपुर में शर्की वंश की स्थापना किसने की? मलिक सरवर ने। जौनपुर में शर्की वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन रहा? तो सबसे शक्तिशाली शासक रहा शमसुद्दीन इब्राहिम शर्की। इसको आप हमेशा याद रखेंगे। इसके बाद इसने एक मस्जिद का भी निर्माण कराया था, तो वो कौन सी मस्जिद थी? उसका नाम था झांझरी मस्जिद। झांझरी मस्जिद जो है किसने निर्माण कराई? वो कराई थी इब्राहिम शाह शर्की ने। और कब? 1430 ईस्वी में। तो यहां से क्वेश्चन आपका क्या बनता है, ध्यान रखिएगा कि झांझरी मस्जिद किसके द्वारा, किसके शासनकाल में, ऐसे बन सकता है कि झांझरी मस्जिद किसके शासनकाल में निर्माण कराई गई? तो शर्की वंश के, यानी कि शर्की शासकों के द्वारा निर्माण कराई गई। कौन सा शर्की शासक था? इब्राहिम शाह शर्की, इब्राहिम शाह शर्की। और कब कराई गई थी? 1430 ईस्वी में। यहां तक है।
तो ये जो झाझरी मस्जिद है ये प्रसिद्ध क्यों है, इतनी फेमस क्यों है, किस वजह से ये फेमस है? तो देखिए, सभी सूफी संतों के कथनों का उल्लेख इस मस्जिद में मिलता है। मतलब क्या है कि ये जो मस्जिद है ना, इसके अगर हम अंदर जाएं तो वहाँ पर सूफी संतों के कथन हमें वहाँ पर मिलते हैं, या इसका हम इतिहास देखें तो सभी सूफी संतों के कथनों का उल्लेख हमें इसमें मिल जाता है। इसलिए जो है झाझरी मस्जिद फेमस है। अब देखिए, एक मंदिर है अटाला देवी मंदिर। अटाला देवी मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो राजा विजयचंद्र। राजा विजयचंद्र ने कन्नौज में एक मंदिर निर्माण कराया जिसका नाम था अटाला देवी मंदिर। तो इस मंदिर को, इस मंदिर को तोड़ करके इब्राहिम शाह शर्की ने इसके स्थान पर अटाला देवी मंदिर की जगह पर मस्जिद कर दिया। ठीक है, यानी कि इस मंदिर को तोड़ दिया गया और उसके बाद अटाला देवी मस्जिद का निर्माण इसने वहां पर करा दिया। किसने? इब्राहिम शाह शर्की ने। और ये कब हुआ? 1408 ईस्वी में। ठीक है, कब हुआ था ये? 1408 ईस्वी में। तो याद रखिएगा, अटाला देवी मंदिर का निर्माण कराया था राजा विजय चंद्र ने कन्नौज में। तो इब्राहिम शाह शर्की ने उस मंदिर को तोड़ करके अटाला देवी मस्जिद का निर्माण करा दिया। तो ये मस्जिद भी कहाँ पर बताई जाती है? कन्नौज में, क्योंकि वहीं पर तोड़कर बनाई थी। और ये किया उसने 1408 ईस्वी में। जौनपुर को भारत के किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए, भारत का सिराज, भारत का सिराज जो है वो किसे कहा जाता है? जौनपुर को कहा जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये याद रखना है आपको कि भारत का सिराज किसे कहा जाता है, भारत का सिराज किस राज्य को कहा जाता है, या भारत का सिराज किस प्रांत को कहा जाता है। क्वेश्चन ऐसे बदल के आते हैं, यहाँ पर आप कंफ्यूज नहीं होते। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि भारत का सिराज कहा जाता है जौनपुर राज्य को। देखिए जामा मस्जिद, ये जामा मस्जिद है। जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो हुसैन शाह सरकी, ये भी सरकी वंश का शासक था, इसलिए हमने यहाँ पर ये क्वेश्चन रखा कि जामा मस्जिद का निर्माण कराया था हुसैन शाह सरकी ने, और ये कराया था 1470 ईस्वी में। ठीक है, तो इटाला देवी मंदिर को तोड़ करके 1408 ईस्वी में इब्राहिम शाह सरकी ने एक मंदिर तोड़ा और अटाला देवी मस्जिद का निर्माण करा दिया। ठीक है, जौनपुर को भारत का सिराज कहा जाता है और जामा मस्जिद का निर्माण जो कराया था वो हुसैन शाह सरकी ने कराया था और वो कराया था 1470 ईस्वी में। अब देखिए एक और है मस्जिद है लाल दरवाजा मस्जिद। लाल दरवाजा मस्जिद जो है उसका निर्माण किसने कराया? लाल दरवाजा मस्जिद का निर्माण कराया था मोहम्मद शाह ने, मोहम्मद शाह ने, और ये कराया था 1450 ईस्वी में, 1450 ईस्वी में। अब इब्राहिम शाह शर्की जो है बहुत ज़्यादा विद्वान व्यक्ति था, पढ़ा लिखा था, इसीलिए इसको ये भी कहा जाता है कि जौनपुर का सबसे शक्तिशाली राजा, जौनपुर का सबसे शक्तिशाली शासक या फिर शर्की वंश का सबसे शक्तिशाली शासक जो रहा वो कौन था, वो, वो बताया गया आपको, याद रखिए।
इब्राहिम शाह शर्की को। और इसका पूरा नाम अभी हमने बताया था, शमसुद्दीन इब्राहिम शाह शर्की। ओके, तो इसी को सबसे शक्तिशाली राजा कहा गया क्योंकि ये विद्वान था। और इसकी विद्वानता का जो उल्लेख मिलता है ना, तो इसकी विद्वानता का उल्लेख आपको मिलता है कीर्तिलता नामक पुस्तक में। कीर्तिलता नामक पुस्तक में। तो आपको ये भी याद रखना है कि कीर्तिलता नामक पुस्तक किसकी है, तो वह है विद्यापति की। तो यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनता है हम आपको बताते हैं कि कीर्तिलता नामक पुस्तक किसकी है, वो है विद्यापति की। और कीर्ति कीर्ति नामक पुस्तक में, यानी कीर्तिलता जो है, इस पुस्तक में किसका विवरण मिलता है, तो इब्राहिम शाह शर्की की विद्वानता का उल्लेख कीर्तिलता नामक पुस्तक में ही मिलता है। अंतिम शासक हुसैन शाह शर्की था और हुसैन शाह शर्की ने जामा मस्जिद का निर्माण कराया था। इन क्वेश्चन को आप भूलेंगे नहीं, इनको याद रखेंगे। इसके बाद जौनपुर का साम्राज्य खत्म होता है। अब हम बात करते हैं कश्मीर के बारे में। तो देखिएगा, कश्मीर जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप सभी जानते हैं क्यों। अब देखते हैं इस पर कब किसने राज किया और कब इसमें क्या हुआ था। तो कश्मीर में हिंदू राज्य की स्थापना कब और किसने की थी, तो आपको याद रखना है कश्मीर में हिंदू राज्य की स्थापना कब और किसने की थी। 1301 ईस्वी में सुहादेव नामक एक हिंदू था, उसने कश्मीर में हिंदू राज्य की स्थापना कर दी। ठीक है, यहाँ तक आपको पता चला। अब देखिए कश्मीर में प्रथम मुस्लिम वंश की स्थापना कब हुई थी, तो देखिए हिंदू राज्य की स्थापना कश्मीर में 1301 ईस्वी में हो चुकी थी और वो की थी सुहादेव नामक एक हिंदू ने। ठीक है, तो कश्मीर में हिंदू राज्य था। इसके बाद कश्मीर में पहला मुस्लिम वंश कब स्थापित हुआ और किसने स्थापित किया, ये आपको जानना है। तो शाहमीर नाम का एक व्यक्ति था, उसने प्रथम मुस्लिम वंश कश्मीर में स्थापित कर दिया और तब समय था तेरह सौ उनतालीस और 40 का। तेरह सौ उनतालीस और 40 ईस्वी में कश्मीर में पहला मुस्लिम वंश स्थापित हुआ और कश्मीर का पहला मुस्लिम शासक कौन बना, यही शाहमीर था। कौन? शाहमीर। यानी कि जब इसी ने मुस्लिम वंश को स्थापित किया तो उसका राजा भी यही बना। तो पहला मुस्लिम शासक कश्मीर का शाहमीर था। इसको आप याद इसलिए रखेंगे क्योंकि कश्मीर पर पहला मुस्लिम वंश स्थापित करने वाला शाहमीर और पहला मुस्लिम शासक कश्मीर का शाहमीर था। और तेरह सौ उनतालीस से 1342 तक, यानी कि तीन साल तक इसने जो है शासन किया। जब ये गद्दी पर बैठा तो इसका नाम शमसुद्दीन शाहमीर पड़ा। क्या नाम था? शमसुद्दीन शाहमीर। और इसने अपनी राजधानी इंद्रकोट को बनाई। और इंद्रकोट कहाँ पड़ता है ये आपको पता है, कश्मीर राज्य में पड़ता है। तो इंद्रकोट को इसने अपनी राजधानी बनाई। तो क्वेश्चन क्या बनता है कि प्रथम मुस्लिम वंश की राजधानी कश्मीर में कहाँ थी? तो याद रखें इंद्रकोट में थी। इसके बाद जब इसका शासनकाल पूरा हुआ, इसके बाद गद्दी पर बैठता है अलाउद्दीन। और अलाउद्दीन जो है 1344 से 1356 ईस्वी में गद्दी पर बैठता है। और गद्दी पर बैठने के बाद हमें ही पता चलता है कि सुल्तान अलाउद्दीन जो था उसका वास्तविक नाम अलाउद्दीन नहीं था, वास्तविक नाम था अलीशेर। क्या नाम था? अलीशेर। और याद रखिए इसने अपनी राजधानी बदल दी, इंद्रकोट से कहाँ कर दी? श्रीनगर, जो कि अलाउद्दीनपुर उस टाइम पर कहलाती थी। यानी कि अपने ही नाम पर एक नगर बना दिया अलाउद्दीनपुर। और अलाउद्दीनपुर को हम इस टाइम क्या कहते हैं? श्रीनगर कहते हैं। और पहले राजधानी कहाँ थी? इंद्रकोट, जो कि बनाई किसने थी? शमसुद्दीन शाहमीर ने। शमसुद्दीन शाहमीर ने प्रथम मुस्लिम वंश स्थापित किया, उसने अपनी राजधानी इंद्रकोट बना दी। इसके बाद गद्दी पर बैठा अलाउद्दीन, जिसका पूरा नाम यानी कि वास्तविक नाम अलीशेर था, उसने इंद्रकोट से बदलकर अपनी राजधानी कहाँ कर दी? अलाउद्दीनपुर। और अलाउद्दीनपुर को वर्तमान में हम क्या कहते हैं? श्रीनगर। क्लियर है? चलिए अब इसके बाद सुल्तान शिहाबुद्दीन का शासन आता है। सुल्तान शिहाबुद्दीन पंद्रह, तेरह सौ छप्पन से तेरह सौ नवासी ईस्वी तक दिल्ली, सॉरी, कश्मीर के गद्दी पर बैठा। शिहाबुद्दीन ने शमसी, जो शाहमीर वंश का वास्तविक संस्थापक है वो उसने स्थापित किया। यानी कि वास्तविक शाहमीर वंश जो है वो किसने स्थापित किया? शिहाबुद्दीन 1356 में। याद हो गया? तो कश्मीर में प्रथम मुस्लिम वंश कौन सा स्थापित हुआ? शाहमीर वंश। और शाहमीर वंश में ऐसा कौन सा शासक जिसने शाहमीर वंश की वास्तविक स्थापना की? तो सुल्तान शिहाबुद्दीन, आप याद रखेंगे। सुल्तान शिहाबुद्दीन ने दो बड़े नगरों की स्थापना की। कौन कौन से? शारिकपुर और शिहाबुद्दीन नगर। शारिकपुर और शिहाबुद्दीन नगर, और इसका शासनकाल चला 1356 से 1374 ईस्वी तक। शिहाबुद्दीन के बाद जो गद्दी पर बैठा वो बैठा कुतुबुद्दीन, और कुतुबुद्दीन जो था उसका शासन तेरह सौ नवासी तक चल गया।
ठीक है, इसके बाद मुल्तान सिकंदर, सॉरी सुल्तान सिकंदर जो है ये तेरह सौ नवासी से चौदह सौ तेरह तक शासन करते हैं। तो दिल्ली पर शासन तेरह सौ उनतालीस से चलता चलता कहां तक पहुंचा? चौदह सौ तेरह तक मुस्लिम शासक में। सबसे पहले कश्मीर में गैर मुसलमानों पर जजिया कर किसने लगाया था? तो जो ये सुल्तान सिकंदर था, इसी ने कश्मीर के अंदर जो भी जनता रहती थी उसमें जो गैर मुस्लिम लोग थे उन पर एक कर लगा दिया जिसका नाम था जजिया कर। और जजिया कर लगाया किसने? सुल्तान सिकंदर ने। और ये जजिया कर होता क्या था? यानी कि जो मूर्ति पूजक होते थे, मूर्ति पूजक का नाम कैसे कि जो गैर मुस्लिम होते थे, जो लोग मुसलमान नहीं थे, उन पर यह कर लगाया जाता था, उन पर यह कर वसूला जाता था। सिकंदर ने हिंदुओं को माथे पर चंदन का टीका लगाने पर बैन कर दिया। तो सुल्तान सिकंदर ने क्या किया कि जो हिंदू लोग थे वो अपने माथे पर चंदन का टीका लगाते थे, माथे पर चंदन का लेप करते थे। तो उसने क्या किया, कश्मीर में इसको बैन कर दिया कि कोई भी गैर मुस्लिम लोग कश्मीर के अंदर माथे पर चंदन नहीं लगाएंगे। इसके बाद उसने क्या किया कि हिंदू मंदिरों और उनकी मूर्तियों को गलाकर सिक्के बनाने का आदेश किसने दिया? कश्मीर के शासनकाल में हिंदू मंदिरों और उनकी म-, मूर्तियों को गलाकर सिक्के बनाने का आदेश किसने दिया? तो यह आदेश देने वाला कौन था? सुल्तान सिकंदर। तो किसने हिंदू मंदिरों की मूर्तियों को गलाकर कश्मीर के शासनकाल में सिक्के बनाने का आदेश दिया? वो कौन था? सुल्तान सिकंदर। और याद रखिए कौन कौन से मंदिर इसके द्वारा तोड़े गए जिनकी मूर्तियों को गला करके इसने सिक्के बनवा दिए। पहला था मार्तंड मंदिर। तो मार्तंड मंदिर किसके द्वारा तोड़ा गया? मार्तंड मंदिर तोड़ा गया सिकंदर के द्वारा, सुल्तान सिकंदर। दूसरा चक्रधर मंदिर। चक्रधर मंदिर किसके द्वारा तोड़ा गया? सुल्तान सिकंदर के द्वारा। तीसरा मंदिर था अवंतीपुर के मंदिर जितने भी थे उनको उसने तोड़ दिया। तो अवंतीपुर के मंदिरों को भी तोड़ करके उनकी मूर्तियों को गलाकर सिक्के बनवा दिए। तो ये मंदिरों को आप याद रखिएगा। इसी कारण जब ये मूर्तियों को तोड़ता था तो इसको एक नाम दे दिया गया और वो नाम था बुत शिकन। क्या नाम था? बुत शिकन। तो बुत शिकन का मतलब होता है मूर्ति तोड़ने वाला, बुतों को तोड़ने वाला। तो बुत को तोड़ने वाला यानी कि मूर्तियों को तोड़ने वाला कौन? सिकंदर, यानी कि सुल्तान सिकंदर, कश्मीर का शासक।
ठीक है, इसके बाद सुल्तान सिकंदर ने एक काम और किया, जो वहां पर सती प्रथा की मतलब विधि विधान चलता था, प्रथा चलती थी सती प्रथा, उसका और उस रिवाज को इसने क्या कर दिया, बंद कर दिया। यानी कि क्या होता था कि जिस औरत का जो पति था वो मर जाता था तो उसी के साथ उसको जो है सती होना पड़ता था, उसी के साथ वो भी जिंदा जल जाती थी। तो इस प्रथा को उसने क्या कर दिया, कश्मीर में बंद कर दिया। तो यहां से क्वेश्चन बनता है कि बुत शिकन किसको कहा जाता है, बुत शिकन किसकी उपाधि है, तो वो है सुल्तान सिकंदर की। कश्मीर के अंदर सती प्रथा पर रोक किसने लगाई, सुल्तान सिकंदर ने। सुल्तान सिकंदर के बाद जो है वो गद्दी पर बैठता है जैनुल आबदीन। जैनुल आबदीन जो है वो गद्दी पर अगर बैठा तो कब बैठा, 1420 ईस्वी में वो कश्मीर की गद्दी पर बैठा। इसने कुछ उपाधि भी धारण की, कौन कौन सी, एक तो बादशाह की, नाइब ए अमीर उल मोमिनीन, नाइब ए अमीर उल मोमिनीन और बादशाह, ये दो उपाधि इसकी याद रखेंगे जैनुल आबदीन की। कश्मीर में गोहत्या पर प्रतिबंध लगाने का आदेश किसने दिया, जैनुल आबदीन ने। गैर मुस्लिमों से जो जजिया कर वसूला जाता था उस पर रोक किसने लगाई, जैनुल आबदीन ने। यानी कि उसको समाप्त किसने किया, जैनुल आबदीन ने कश्मीर में। अपने शासनकाल में इसने ये दो काम कर दिए। पहले तो गोहत्या पर रोक लगा दी, दूसरा काम इसने यह किया कि गैर मुस्लिमों से जो जजिया कर सुल्तान सिकंदर ने लगाया था उसको इसने वहां से हटा दिया, बंद कर दिया। सती प्रथा को इसने पुनः प्रारंभ कर दिया, यानी सती प्रथा जो चलती थी उसको इसने पुनः प्रारंभ कर दिया, यानी कि ये जो था सुल्तान सिकंदर के बिल्कुल अपोजिट चला था। जैनुल आबदीन ने कुतुब के नाम से कई कविताएं लिखी थी और उन कविताओं की भाषा फारसी थी, यानी कि ये एक कवि भी था। और इसीलिए कहा जाता है कि जैनुल आबदीन से ही महाभारत और राजतरंगिणी को फारसी के फारसी में अनुवाद करा गया था, क्योंकि ये कई भाषाओं का ज्ञान रखता था, कई भाषाओं का ज्ञान रखता था और इसने कविताएं भी कई फारसी में लिखी थी। और इसी से महाभारत और रामायण जैसे जो महाकाव्य हैं उनका जो फारसी है उसमें अनुवाद कराया। जैनुल आबदीन को कई भाषाओं का ज्ञान था, जैसे फारसी, संस्कृत, कश्मीरी, तिब्बती आदि। इन भाषाओं का ये ज्ञाता था, बहुत अच्छी तरीके से इन भाषाओं को जानता था। अब जैनुल आबदीन जो है वो कश्मीर का अकबर कहलाता है। तो क्वेश्चन क्या बनता है, कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता है? तो कश्मीर का अकबर कहा जाता है जैनुल आबदीन को। किसको कहा जाता है? जैनुल आबदीन को। और कश्मीर का अलाउद्दीन भी जैनुल आबदीन को कहा जाता है। तो दोनों क्वेश्चन याद रखने हैं कि कश्मीर का अकबर और कश्मीर का अलाउद्दीन किसको कहा? जैनुल आबदीन को।
जैनुल आबदीन को। उसके बाद जैनुल आबदीन ने एक ग्रंथ भी लिखा था, क्योंकि ये खुद से कवि था, तो एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम था शिकायतनामा। क्या नाम था? शिकायतनामा। तो शिकायतनामा ग्रंथ किसका है? शिकायतनामा ग्रंथ के लेखक कौन है? जैनुल आबदीन। जैनुल आबदीन का शासनकाल 1420 से 1470 ईस्वी तक रहा और 1588 में अकबर ने कश्मीर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। यहां तक कश्मीर का शासनकाल हमने पढ़ा। इसके बाद बात करते हैं बंगाल के शासन की, यानी कि बंगाल के इतिहास की। तो अगर हम यहां से सबसे पहले क्वेश्चन देखें तो बंगाल को दिल्ली सल्तनत में मिलाने वाला एक सुल्तान हुआ जिसका नाम था इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी। नाम आपको जरूर ज़्यादा बड़ा लग रहा होगा, लेकिन इसने क्या काम किया था? बंगाल को दिल्ली सल्तनत में मिलाने का काम किया। तो बंगाल को दिल्ली सल्तनत में मिलाने वाला सुल्तान कौन था? नाम है इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी। ये सुल्तान हुआ जिसने बंगाल को दिल्ली सल्तनत में मिलाने का काम किया। अब दूसरे गयासुद्दीन तुगलक, इसने बंगाल को कितने भागों में विभाजित किया? क्वेश्चन ये बनता है, तो तीन भागों में। तीन भागों में इसने विभाजित किया और वे तीन भाग थे। एक तो हो गया लखनौती, जिसको बोला गया उत्तर बंगाल, दूसरा हो गया सोनार गांव जिसको बोला गया पूर्वी बंगाल, तीसरा हो गया सतगांव जिसको बोला गया दक्षिण बंगाल। तो बंगाल को तीन भागों में विभाजित करने वाला सुल्तान कौन? गयासुद्दीन तुगलक। और बंगाल को दिल्ली सल्तनत में मिलाने वाला सुल्तान कौन? इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी। याद आपके हो गया होगा। तो यहाँ पर हमने ये कहा था वीडियो के स्टार्टिंग में, हम देखेंगे यहाँ पर जौनपुर और कश्मीर के बारे में। बंगाल का इतिहास हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर देखेंगे। तो वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करके जरूर जाना और एक अपना प्यारा सा कमेंट हमारे नाम से कर देना कि वीडियो आपको कैसी लगी, हमें पता लग जाएगा आपकी वीडियो कैसी लगी। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बंगाल का इतिहास, और बंगाल के इतिहास के साथ हम पढ़ेंगे मालवा, और दूसरा हम पढ़ने वाले हैं मालवा के साथ साथ गुजरात का इतिहास। तो बने रहिएगा हमारे चैनल पर। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले जाएगा। Thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही दमदार वीडियो के साथ।